हेलो गाइस, तो कैसे हो आप? I hope सबके सब बढ़िया होगे। और इस वीडियो को बनाने में यार काफ़ी ज़्यादा डिले हो गया, क्योंकि जो haryana government वाला टैब है उसके ऊपर मैंने एक इनिशियल वीडियो दी थी स्टार्टिंग में लगभग एक साल पहले। तो वहाँ पर काफ़ी बंदों का कमेंट था कि भाई इसके अंदर है ना custom rom कैसे फ्लैश करेंगे वो बताओ। तो मैंने काफ़ी बार ट्राई की वीडियो को अपलोड करने की, बट हर बार है ना स्ट्राइक आ जाती थी या फिर कॉपीराइट क्लेम वगैरह आ जाता था किसी न किसी का। तो अब की बार मैं ये वीडियो दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अगर इस पर क्लेम वगैरह नहीं आया होगा तो ये आपको देखने को मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में बिल्कुल सिंपल स्टेप्स में बताने वाला हूँ कि सिर्फ haryana government ही नहीं, यूपी गवर्नमेंट और जो भी टैब मिले हैं राजस्थान वगैरह में, उन सब में आप custom rom को कैसे फ्लैश कर सकते हो बिल्कुल ईजी स्टेप्स में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक डिस्क्लेमर दे दूं, अगर आप custom rom फ्लैश कर लेते हो तो जो आपकी स्टूडेंट आईडी जो उसके अंदर लॉगिन है वो वहां से रिमूव हो जाएगी, और जब मे बी आप जब इसको दोबारा सबमिट वगैरह करने जाओ तो दिक्कत आ सकती है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना मैंने पहले आपको बता दिया है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर लेना जो भी टैब यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। और अभी आपको साइड बाय साइड एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिख रही होगी। पहले आपको अपना है ना मोबाइल यूज़ करना है, कोई दूसरा मोबाइल, क्योंकि उसके अंदर हम जो फर्मवेयर है वो डाउनलोड करेंगे, देन उसके बाद हम उसको लैपटॉप में ट्रांसफर करेंगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिख रही है। देन उसके बाद क्या करना है, आपको है ना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद मैं एक बार आपको स्टार्टिंग से दिखाना हूँ, आपको सर्च करना है Samsung A seven lite firmware download करके। तो जो पहली वेबसाइट आएगी sam F W dot com, उसके ऊपर आपको चले जाना है। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ए सेवन का मतलब कि आपको जो फर्मवेयर है वो मिल रहा है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मॉडल नंबर डालना है। तो जो आपको टैब मिले हैं ना उनका मॉडल नंबर आप उनको पीछे करके देख सकते हो, वहाँ पर जो आपकी स्टिकर चिपा हुआ है उसके ऊपर दिख जाएगा आपको S M T two two five ऐसे करके। और ये हर स्टेट के हिसाब से डिफरेंट हो सकता है जो भी आपको मॉडल्स दिए गए हैं। सेम अगर आपके पास लिनोवो वगैरह का टैब है तो उसमें भी आप लिनोवो का सर्च करके उसमें देख सकते हो। तो जो टैबलेट हरियाणा में मिला है गवर्नमेंट की तरफ से वो है सैमसंग ए सेवन लाइट। तो उसका सीरियल नंबर है एस एम और यहाँ पर आपको फिर उसके बाद टी और टू टू फाइव। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आ भी गया है Samsung tab A seven lite. तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। देन उसके बाद ये वेबसाइट रिफ्रेश हो गई है। देन उसके बाद अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, लेकिन यहाँ पर आपको है ना कंट्री कोड और डालना है अभी। तो उसके लिए हम यहाँ पर चले जाते हैं और यहाँ पर टाइप कंट्री या फिर सी एस सी कोड करके आ रहा है, तो मैं यहाँ पर इंडिया डाल देता हूँ और मैं दोबारा सबमिट करता हूँ एक बार। देन जैसे आपने इंडिया डाल दिया अपना कंट्री कोड, तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिलते हैं एशिया में, एक I N S और एक I N U. तो आपको I N S select करना है, मैं I N S पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। देन उसके बाद आप यहाँ पर अगर नीचे जाओगे तो यहाँ पर है ना आपको मतलब कि काफ़ी सारे फर्मवेयर्स देखने को मिल जाते हैं, जस्ट लाइक जो डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स के ऊपर अभी रन कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं अगर आपको दिखाऊं तो एंड्रॉयड थर्टीन भी उस डिवाइस के अंदर रन कर रहा है अभी करंटली। तो आप चाहो तो थर्टीन डाउनलोड कर सकते हो, फिर कोई पुराना वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हो। हम लेटेस्ट वाला ही कर लेते हैं। तो लेटेस्ट वाले के ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक करना है और फिर दोबारा वेबसाइट रिफ्रेश होगी एक बार, और आप आपको एक बार नीचे आना है और यहाँ पर आपको जो थर्ड वाला है download SAM F W server, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। या अगर आप डायरेक्टली गूगल ड्राइव वगैरह से डाउनलोड करोगे तो वहाँ पर है ना आपको डाउनलोडिंग स्पीड देखने को नहीं मिलेगी। आप चाहो तो फर्स्ट सेकंड ऑप्शन यूज़ कर सकते हो, बट अगर आपको स्पीड चाहिए, क्योंकि काफ़ी बड़ी फाइल है, लगभग साढ़े तीन चार जी बी की फाइल है, तो उसके लिए आपको स्पीड चाहिए होगी, तो स्पीड आपको थर्ड वाले पे ही मिलेगी। तो इसके ऊपर क्लिक करना और अभी ये मतलब कि डाउनलोडिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। मैं डिटेल्स में अगर आपको जाके दिखा दूँ तो यहाँ पर चार जी बी के आसपास का फर्मवेयर है। तो ये आपको इनिशियली डाउनलोड करना पड़ेगा। आप चाहे कैसे भी करो, वाईफाई से करो, कैसे भी करो। यहाँ पर मेरा वाईफाई कनेक्टेड है तो मेरी स्पीड ठीक आ रही है, बट मैं इसको पोज कर देता हूँ क्योंकि मैंने कंप्लीटली डाउनलोड कर रखा है। तो फर्स्ट चीज़ तो आपकी ये डाउनलोड हो गई। देन उसके बाद है ना आपको एक विंडोज़ लैपटॉप चाहिएगा, क्योंकि यार इसका है ना कोई इनिशियल वैसा मेथड है नहीं। एक पहले होता था, मैंने ट्राई कर रखा है कि एस डी कार्ड से यूज़ करके कर सकते थे, बट वो सिर्फ उन्हीं डिवाइसेस में वर्किंग है जहाँ पर ये मतलब कि नोक सिक्योरिटी वाला दिक्कत नहीं आती है, बट यहाँ पर ये चीज़ दिक्कत करती है। तो इसलिए आपको पीसी की जरूरत तो पड़ेगी। पीसी लैपटॉप जो भी आपके पास मिल जाए, अगर नहीं है किसी फ्रेंड का, थोड़ी देर के लिए ले लो, पाँच दस मिनट लगेगी, ज़्यादा देर नहीं लगेगी। तो वो लेने के बाद आपने ये डाउनलोड कर लिया है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको ना एक चीज़ और डाउनलोड करनी है जो कि है odin software. ये मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया था उस वीडियो में कि आपको odin software डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर odin हम कर लेते हैं और जो हमारी फर्स्ट वेबसाइट है odin की, तो यहाँ पर आके जैसे आप odin की मेन वेबसाइट पे आओगे तो यहाँ पर आपको डाउनलोड odin का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ये अभी मोबाइल में वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि मोबाइल में odin software वैसे भी चलता नहीं है, मैं आपको सिर्फ सिंपली बता रहा हूँ। और जो odin software है ना वो आप चाहो तो ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट से, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ईजिली डाउनलोड हो जाएगा, डाउनलोड कर लेना। देन ये हमारा मोबाइल का सारा प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब आपको चलना है मतलब कि लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, तो मैं अपनी लैपटॉप स्क्रीन यहाँ पर शेयर कर देता हूँ। तो यहाँ पर लैपटॉप में है ना फर्स्ट ऑफ ऑल जिस डिवाइस में आपने फर्मवेयर वगैरह डाउनलोड किया, जस्ट लाइक मैंने मेरे सैमसंग के डिवाइस में किया है, तो इसको आपको ट्रांसफर कर लेना अपने मतलब कि विंडोज़ वाले पीसी के अंदर। वहाँ पर आपको दोनों ही चीज़ें जिप फाइल में देखने को मिल जाएंगी। जो odin software है वो भी जिप में मिलेगा और साथ ही साथ जो आपने फाइल डाउनलोड की है मतलब कि फर्मवेयर की, वो भी जिप फाइल ही देखने को मिलेगी। तो आपको पहले दोनों को है ना एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के लिए एक बार राइट क्लिक करना उसके ऊपर और देन लेफ्ट क्लिक करके यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आपने विनरार डाउनलोड कर रखा है तो, तो नॉर्मली उसको यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेना दोनों ही फाइल्स को। एक्सट्रैक्ट होने के बाद कुछ मतलब कि और फाइलें यहाँ पर एडअप हो जाएंगी। तो आपकी जितनी भी फाइल्स है सारी की सारी डाउनलोड हो चुकी है। अब आपको odin software ओपन करना है। उसके लिए यहाँ पर आपको जो odin नाम का एक फोल्डर मिला होगा एक्सट्रैक्ट करने के बाद, उसमें चले जाना और यहाँ पर जाने के बाद जो ई एक्स सी फाइल करके है ना, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है और आपका जो software है वो स्टार्ट हो जाएगा। देन उसके बाद क्या करना है, आपको अपना जो सैमसंग का टैब है उसको अपने पीसी से कनेक्ट करना है और पीसी से कनेक्ट करने के लिए आप यूएसबी टाइप सी का यूज़ कर सकते हो, उसको कनेक्ट कर लेना। और कनेक्ट करने के बाद है ना आपको अपने टैब को लेके जाना है रिकवरी मोड में। और रिकवरी मोड के लिए मैं बता दूं कि सैमसंग में ना काफ़ी अलग अलग मिथ्स हैं कि इससे कर लेना, इससे कर लेना, बट मैं सैमसंग का बहुत पुराना यूज़र हूँ। मैंने मतलब कि अलग अलग मेथड से भी ट्राई करके देखा है, लेकिन सिर्फ सिंपल एक ही मेथड वर्क करता है। आपको वॉल्यूम डाउन प्लस में पावर की है ना उसको प्रेस करके रखना है।
जब तक आपको वाइब्रेशन का ऑप्शन, मतलब जब तक आपका जो डिवाइस है वो वाइब्रेट ना हो जाए। और ये जो रिकवरी ओपन करने वाला सिस्टम है ना, ये आपको odin ओपन होने के बाद और जब आपका मतलब कि मतलब कि जो आपका टैब है वो कनेक्ट हो जाए ना पीसी, उसके बाद ही करना है, क्योंकि नॉर्मली अगर बिना कनेक्ट किए करोगे तो आपका नॉर्मल वाला रिकवरी ओपन हो गया, बट हमें वो वाला ओपन नहीं करना है। ये सब होने के बाद आपको आपका जो odin software है उसको ओपन कर लेना है और आपकी जो फाइल्स है ना उनको भी साइड वाइज ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना, सिंपली हमने डायरेक्टली डाउनलोड किया था, तो यहाँ पर आपको हर फाइल का एक एक्सटेंशन देखने को मिलता है। उस एक्सटेंशन के हिसाब से आपको एक एक फाइल उठा के यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करनी है। तो मैं यहाँ पर एक एक एक्सटेंशन के हिसाब से सारी की सारी फाइल उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ। जस्ट लाइक जिसका भी जो एक्सटेंशन है वो यहाँ पर उठा के मतलब कि डाल दो। और जो सबसे बड़ी फाइल होगी, जो मेन फर्मवेयर की फाइल है, वो थोड़ा बहुत टाइम ले सकती है, एक दो मिनट रीड होने में, तो उसको वहाँ पर छोड़ देना। ऐसा मत करना कि आप कैंसिल कर रहे हो software को, वो एक दो मिनट के अंदर आपकी जो फाइल है वो रीड कर लेगी। वो मे बी आपके मतलब कि पीसी की स्पेक्स के ऊपर भी डिपेंड करता है कितनी जल्दी रीड कर लेता है वो। देन उसके बाद है ना, जब सारी फाइल्स प्लेस हो जाएँ तो एक बार सेटिंग्स को चेक कर लेना। यहाँ पर आपका रीबूट वाला जो ऑप्शन है वो इनेबल होना चाहिए और जो फास्ट रिकवरी मोड है वो भी इनेबल होना चाहिए। सिर्फ दो ऑप्शन इनेबल होने चाहिए, यहाँ पर आप देख सकते हो। इनके अलावा सारी चीज़ें ऑफ होनी चाहिए। देन उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, सिंपली स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। लगभग पाँच से छः मिनट या फिर दस मिनट के अराउंड ले लेगा आपकी जो custom rom है उसको फ्लैश करने में। और फ्लैश करते ही आपका जो डिवाइस है as a new device start होगा, मतलब कि सेटअप कर लेना कंप्लीटली, और आप हर चीज़ यूज़ कर पाओगे नॉर्मल टैब की तरह। और ये डिस्क्लेमर लास्ट में दोबारा दे देता हूँ कि अगर आपने ये वाला मेथड यूज़ किया और आपका जो मतलब कि custom rom है वो फ्लैश हो गई सक्सेसफुली, तो आपकी जो स्टूडेंट आईडी वगैरह है वो सारी सारी यहाँ से रिमूव हो जाएगी, आप उनको दोबारा रिकवर नहीं कर पाओगे। और जब भी आप इसको सबमिट वगैरह करोगे तो मे भी दिक्कत आ सकती है, तो वो आप अपने रिस्क के हिसाब से मतलब इसको डाउनलोड करना। मैं कोई ऐसा नहीं कह रहा कि सबको करना ही है, आपने बोला था तो इसलिए मैंने आपको मेथड दे दिया है। और ये सिर्फ haryana government वाले टैब के लिए नहीं, आप किसी भी मतलब कि जो टैब है नॉर्मली जिसमें कोई भी दिक्कत आ रही है, सेम तरीके से आप वहाँ पर custom rom फ्लैश कर सकते हो। तो ये थी सिंपल सी शॉर्ट वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना जिनके पास भी मतलब कि ये टैब है, ताकि वो मतलब कि नॉर्मली टैब को यूज़ कर पाएँ।